और इस वीडियो में हम Track List के बारे में पढ़ेंगे। Vegas के विंडो में इस region को Track List कहते हैं। जब हम अपने मीडिया को timeline में add करते हैं, तो audio और video के लिए automatically अलग-अलग tracks बनते हैं। हम खुद भी tracks add कर सकते हैं, right click करके और insert audio या video track पे click करके। किसी track को delete करने के लिए track को slack करे और delete button प्रेस करे अगर हम इन tracks को देखे तो हमें दोनों में बहुत फर्क नज़र आएगा वीडियो पे हमें thumbnails और audios पे waveform नज़र आएगा दोनों tracks में हमारे पास buttons और sliders है वीडियो track के slider से हम अपने video transparency को change कर सकते है आप देख सकते हैं कि मैं इस slider को move करके अपने video transparency को change कर रहा हूँ audio track में हमारे पास दो sliders है इस slider से हम अपने audio volume को change करते हैं और इस slider से हम अपने audio channel को change करते हैं कि किस speaker से आवाज आए किसी भी slider को default करने के लिए उस slider पे double click करें इस button को solo कहते है solo का मतलब अकेला होता है जिस track को हम solo करेंगे सिर्फ वो enable होगा बाकी बन होगे for example अगर मेरे पास तीन tracks है और मैं किसी track को solo करूँ तो उस track के इलावा बाकी tracks बन होंगे solo का shortcut की X है solo के साथ हमारे पास mute का button है mute के काम से आप वाकिफ होंगे जिस track को आप mute करोगे वो track बन होगा और mute का shortcut की Z है Sony Vegas में tracks बिल्कुल Photoshop layers की तरह है यानि के जो track सबसे उपर होगा video preview में वो डेजर आएगा और उसके नीचे वाले tracks चुप जाएंगे इस बटन से हम अपने compositing mode या blending mode चेंज कर सकते है for example अगर मैं अपने video को overlay composition mode पे रखना चाहूँ तो मैं इधर से कर सकता हूँ इस जगा पर double click करके हम अपने tracks को नाम दे सकते है for example अगर मेरे project में बहुत से audio tracks है मैं सारे track को नाम दूँगा इसका ये फाइदा है कि हमें आसानी से पता चलता है किस track का किस track में कौन सा audio है इन buttons पे क्लिक करके हम अपने tracks को चोटा बढ़ा कर सकते हैं track list में इन buttons के लावा और भी buttons हैं लेकिन मैं उनके लिए अलग अलग videos बनाना चाहूंगा क्योंकि आपके लिए ये तोड़ा मुश्किल होगा इस level में तो आज के lesson में इतना ही था उमीद करता हूँ कि आपको आज के lesson पसंद आया होगा अचल चुम Data